जन्पत बांदा में विद्दूत विवाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है जहांपर विद्दूत विवाग के अडियल रवये के चलते हाई टेंसन तार से एक किशान की मौत हो गई बांदा जन्पत के बभेरू तैसील छेतर के अंतरगत मौरवल कस्वे में एक किशान अपने खेत पर काम कर रहा था तबी वहाँ खेत के पास में एक ब्रक्ष के नीचे चाहों में बैठा जैसे ही वह बैठा जूल रहे बिद्दूत विवाग के हाई टेंसन लाइन की पानी पीने के लिए तो यहां इसको पका लिया तो हम देखते रही गए तो फिर हम चुआ नहीं उसको किसको पीतम कहते हैं मंगा तार नीचे थे तार इतने में है जितने में थे नीचे कि अधिन के पास तो चाहिए की तरफ गया तो हमारे यहां जो 11000 की जो लाइन निकली हुई है वह बहुत दिन से जो है तो ऐसी जो तो टंगी हुई है बिल्कुल ऐसे लेबिल में है कि आदमी बगल से निकले का तो टुछ हो जाएगा कई वारिश की सिकायद की गई है पर जो बिजली भाग वाले सब सोरह है आज तक किसी प्रकार की कुछ प्रवाइब के खिलाब हुई है उस गरीब आदमियों को मौजा मिलना चाहिए सरकार की तरफ से जोगी है सब्सक्राइब कर रहे थे जो अपना खेत में मड़ाई का कार कर रहे थे चाया में आ रहे थे तो सड़क के किनारे जो 11,000 बोल्ट की लायने इसके तार नीचे लटकने से टच होने से इनकी मृत्तु हो गई है इनके घरबालों ने रोट पर बाड़ी को रख दिया था हम लोगों ने समझा वजा कर इनको बाड़ी को पी-म हित भेजा है इसमें हम आर्थिक साहिता के लिए जो इनको पांच लाख रुकवे का मौज़ा मिलना एक डियम साहब से बात करके उपर बारता हो गई है और इस आसा ही तहरीर मिलेगी इसमें बिदिक कारवाई कराई जाएं गितार की स्परेट में आकर प्रीतम भर्मा की अचानक मिर्त हो गई है जिसके मौज़े की बात की गई है और जो क्रिशक दुरुखट्टा में अधिक्तम हो सकता है पांच लाख का इसको निवाज़े